हेलो दोस्तों, मैं हूं Sajid Shaikh और स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आप सभी को तो पता ही है कि अकोला खंडवा रेल लाइन के गेज कन्वर्जन का काम चल रहा है। गेज कन्वर्जन का काम अकोला से आकोट तक पूरा हो चुका है, पर यात्रियों को और नागरिकों को यह सवाल था कि अकोला आकोट रेल सेवा कब शुरू होगी। आखिरकार वह इंतज़ार अब ख़त्म हो चुका है। अकोला आकोट अकोला रेलवे शटल सेवा अब जल्द ही शुरू होने जा रही है। अकोला जिले के पालक मंत्री एवं राज्य के उप मुख्यमंत्री श्री देवेंद्र फडणवीस जी के प्रयासों को केंद्रीय रेल मंत्रालय से हरी झंडी मिल गई है और केंद्रीय रेल मंत्रालय ने ट्रेन सेवा शुरू करने की अधिसूचना भी जारी कर दी है। अकोला आकोट के बीच रेलवे शटल सेवा बुधवार दिनांक 23 November 2022 को सुबह अकोला रेलवे स्टेशन से शुरू होगी और इसमें केंद्रीय रेल मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव जी, मध्य रेल राज्य मंत्री राव साहेब दानवे और जिला संरक्षक मंत्री और उप मुख्यमंत्री श्री देवेंद्र फडणवीस जी रिमोट सिस्टम के माध्यम से ऑनलाइन इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा, अकोला आकोट राजमार्ग पर गांधीग्राम के पास पूर्णा नदी पर बना पुल टूट जाने से इस पुल से आवागमन बंद कर दिया गया और वैकल्पिक मार्ग उपलब्ध कराया गया, लेकिन यह वैकल्पिक मार्ग नागरिकों के आवागमन के लिए काफ़ी असुविधाजनक था, जिससे लोगों को आने जाने में भारी दिक्कत आ रही थी। दोस्तों, अकोला अकोट रेलवे लाइन की सुरक्षा के लिए आदेश दिनांक 4 November 2022 द्वारा जारी किया गया था। डीओएम के आदेश के अनुसार विद्युत विभाग, यांत्रिक विभाग, ट्रैक फिटनेस आश्वासन आदि से संबंधित मामलों की जांच कर सुनिश्चित करने के बाद अकोला अकोट शटल रेल सेवा शुरू करने के सभी बाधाओं को दूर किया गया है। और साथ ही में केंद्रीय रेल मंत्रालय ने भी अकोला अकोट रेल सेवा को शुरू करने के लिए हरी झंडी दिखा दी है। तो दोस्तों, अब हम जानेंगे अकोला से आकोट के बीच चलने वाली रेलवे का टाइम टेबल और उसके स्टॉपेज। अकोला से आकोट के बीच चलने वाली ट्रेन अकोला से सुबह छः बजे और शाम को छः बजे आकोट के लिए रवाना होगी और आकोट से अकोला के लिए चलने वाली ट्रेन सुबह आठ बजे आकोट से और रात को आठ बजे दूसरी ट्रेन रवाना होगी। दोस्तों, अकोला अकोट ट्रेन के इस लाइन पर तीन स्टॉपेज होंगे। पहला उगवे स्टेशन, दूसरा गांधी स्मारक रोड और तीसरा पटसुल। अकोला अकोट शटल रेल सेवा शुरू होने से इस रूट के साथ साथ अकोला ज़िले के सभी नागरिकों को बहुत सुविधा प्राप्त होगी। तो आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और ऐसे ही रेलवे से जुड़ी अपडेट के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।